18 जनवरी से लेकर के शोभा यात्रा, कलश यात्रा, कुछ लोग शोभा यात्रा कहते हैं, कलश यात्रा कहा जाता है। 18 से लेकर के कलश यात्रा चालू होगा। अपने यज्ञ के साथ साथ, भागवत के साथ साथ सबसे बड़ा यज्ञ ये है कि सभी बच्चियों को जो है उपहार दिया जाए और 46 उपहार का हमने लक्ष्य बनाए हैं। हर कथा है, भागवत है, यज्ञ है, रामलीला है, प्रवचन भी है इसमें। 24 तक चलेगा ये। अब 25 को जो है अपना शादी चलेगी बच्चियों का। ये जो है टहरौली टहरौली नहीं रहती है, उस दिन जो है जनकपुरी और अवधपुरी का मिलाप होता है।
नमस्ते, मेरा नाम है धर्मेंद्र और आप देख रहे हैं द न्यूज़ तंत्र। अभी हम उपस्थित हैं झांसी जिले के टहरौली तहसील के ये सिद्धनाथ पीठ पर और मंदिर के पास ही है और ऊपर पहाड़िया पे मंदिर इसका निर्माण है। मतलब इससे पहले कि अगर आपने हमारी खबर देखी होगी तो हर फिलहाल दो साल से तो हम लोग इसको बराबर कवर कर रहे हैं। संक्रांत के बाद एक बड़ा भव्य यहाँ कार्यक्रम होता है, यज्ञ होता है और जिसमें कम से कम एक सैकड़ एक सैकड़ा से अधिक कन्याओं का यहाँ विवाह होता है और महंत जी हमारे साथ मौजूद हैं। इस बार क्या कुछ खास होने वाला है इस पे भी हम लोग चर्चा करेंगे। पहले बता दें कि यहाँ करीब चौदह वर्ष यहाँ हो गए हैं, बराबर चौदह वर्षों से यहाँ शादियाँ कराई जा रही हैं गरीब असहाय लड़कियों की। और ये लड़कियाँ किसी एक जाति विशेष से नहीं होती हैं, कई जातियों से होती हैं, यहाँ तक कि अन्य धर्मों से भी होती हैं। और जितना हो सकता है पीठ की ओर से और समाज के लोगों की ओर से सब लोगों को मतलब जो भी है सहयोग करता है उस सहयोग से उन कन्याओं को उपहार के स्वरूप में काफ़ी सामान भी दिया जाता है। पिछली बार भी आपने देखा होगा। महाराज जी, तो ये बताएं पहले कि जैसे यहाँ केंद्र सबसे बड़ी बात क्या होती है कि यहाँ के गेस्ट होते हैं, जो लोग आते हैं बाहर से, खास तौर से वो राजनीतिक होते हैं और दूसरे विभागों से भी जुड़े होते हैं। कौन कौन इस बार फाइनल हुआ है?
पहले आप लोग के जितने मीडिया पे हैं आप लोग को बधाई कि आप लोग जो है जब भी हम बुलाते हैं आप लोग यहाँ का सिद्धनाथ के कार्यक्रम को और भी जो होता है यहाँ पर आप लोग दिखाते हैं, आप लोग को बधाई है और मकर संक्रांति को आप लोग की बधाई। देखिए आप लोग देख रहे हैं कि भव्य तैयारियां चल रही है यहाँ पर यज्ञ की, और कम से कम जो है हम लोग अभी जो है हमने 10 दिन में एक कार्यक्रम तैयार किए हैं, क्योंकि हनुमान जी की कृपा से और सिद्धनाथ की कृपा से हमें गुजरात में एक गद्दी और, और मिल गई है महंती में। तो विशेष अतिथि में जैसे हमारे दोनों डिप्टी सीएम केशव प्रसाद मौर्य जी और ब्रजेश पाठक जी, और हमारे जो है ज़िले के जितने विधायक हैं, चारों विधायक, और महापौर बिहारी लाल जी, और जो है एमएलसी साहब, और ब्लॉक प्रमुख और जितने यहाँ के पदाधिकारी हैं बीजेपी के और अन्य पार्टियाँ के, जैसे सपा के हैं, कांग्रेस के हैं, बीएसपी के हैं, क्योंकि ये धर्म नगरी है, यहाँ पर किसी एक की नहीं है, यहाँ पर सबकी है कार्यक्रम और सबको जो है सहयोग लिया जा रहा है और सब लोग सहयोग भी दे रहे हैं, बढ़ चढ़ के हिस्सा ले रहे हैं।
जी। हम्म।
और अभी हमने जो है चार दिन के पहले लखनऊ गए थे, वहाँ पर मुलाकात हुआ। अमरपाल मौर्य जी जो है इस कार्यक्रम को फिक्स किए और दोनों लोग से बात किए और हमसे बात करवाएं और दोनों लोग से मिल गया है कि हम लोग 25 तारीख को उपस्थित यहाँ पर हो रहे हैं और भाग लेंगे। अब बच्चियों को जो आशीर्वाद देंगे और क्षेत्र के लिए कुछ न कुछ और भी मिलेगा। और इसमें आप लोग देख रहे हैं कि हर वर्ष कुछ न हम लोग नया नया काम करते हैं, आ रहे हैं। और यही की देन है। पहला स्थान तो हमारा जो है कुआं कुसौली भांडर के पास है। दूसरा स्थान हमारा गुजरात में था, पंचमुखी हनुमान।
ये तीसरा था है?
तीसरा स्थान ये है, फिर गुजरात में हमें दूसरा स्थान मिला है भैंसदड़िया हनुमान के नाम से, वो भी हमारे स्थान से जामनगर ज़िले में है दोनों स्थान, क्योंकि वहाँ पर इससे बड़ा जो गुजरात में, पूरे गुजरात में दूसरा नंबर का मंदिर है वो। और हम विशेष करके जो है बुंदेलखंड में सोच रहे हैं कि siddhnathasram पर वृद्धा आश्रम बनाने का नया नया प्लान बनाए हैं।
अच्छा, ये नया प्लान किया है आपने?
और इस पर हम लोग का जो है हमारी कमेटी हमारे कुछ सहयोगी लगे हुए हैं कि हम लोग सहयोग करेंगे, वृद्धा आश्रम भी बनाएंगे। और इसी में घोषणा होने जा रहा है। अब किसके द्वारा होना है किसके द्वारा नहीं, मगर मेन तो अध्यक्ष हमारा जो है सिद्धनाथ जी हैं इस क्षेत्र के, और सहयोगी जो है पूरा भक्तगण जितने हमारी कमेटी जुड़े हैं।
जी।
और सबसे ही निवेदन करेंगे कि पूरे क्षेत्र के लोग जहाँ भी सम्मेलन होता है वहाँ के सम्मेलन में और यहाँ के सम्मेलन में सब एक, यहाँ कोई न जात न पात। यहाँ पर देख रहे हैं आप लोग हर साल मुस्लिम बच्चियों की भी हम शादी करते हैं। ये नहीं खाली एक ही जात की होती है, एक ही समाज का होता है। जो गरीब गुरबा हैं सबके लिए जो है आश्रम ये है। और इस समय हमारे पास जो है साठ से ऊपर हो चुका है पंजीकरण और सत्तर जा रहा है, सत्तर के आसपास शादियां हो जाएंगी।
इस बार कितनी पंजीकरण हुए?
और आप लोग से निवेदन है कि इसको और लोग से जोड़िए कि यहाँ पर भाग लें, और जितने हमारे नवयुवक हैं उन लोग को हम शिक्षा देना चाहते हैं, ज्ञान दे नहीं सकते हैं, खाली हम सुझाव दे सकते हैं कि हमारे जो नवयुवक बच्चे हैं या बच्चियाँ हैं वो लोग हिस्सा लें और आगे बढ़ें और एक ऐसा कर्तव्य अपने जीवन में छोड़ जाएं, यहाँ पर पहचान छोड़ जाएं कि उनके जो उज्जवल सहयोगी नवयुवक आए वो सब भी उसको आगे कदम बढ़ाएं। क्योंकि अपने वहाँ देखा जा रहा है कि लोग अपने बच्चियों के लिए अरबों खरबों करोड़ों रुपया खर्चा करते हैं, तो हम लोग क्यों न अपने यज्ञ के साथ साथ, भागवत के साथ साथ, सबसे बड़ा यज्ञ ये है कि सभी बच्चियों को जो है उपहार दिया जाए और छियालीस उपहार का हमने लक्ष्य बनाए हैं हर बच्चियों को देने के लिए।
जी।
पूरी जितनी गृहस्थी लगती है पूरा उपहार देने के लिए। सब लोग दहेज कहते हैं, हम दहेज नहीं, हम उपहार देते हैं बच्चियों को, क्योंकि दहेज देने लायक, दहेज देना दहेज लेना एक कानून अपराध है, खाली उपहार दिया जाता है, क्योंकि हर लोग उपहार देते हैं तो हम लोग उपहार दे रहे हैं।
हम्म। कानून पर
हमारी कमेटी, क्षेत्र की जनता, जितने यहाँ पर सहयोगी आ रहे हैं सब लोग, जय श्री राम, जय श्री राम, जय सिद्धनाथ, जय भैंसदड़िया हनुमान की जय हो।
बोल गुरुदेव भगवान की जय।
जी, आपने पूरे कार्यक्रम की रूपरेखा सुन ली किस तरीके से होगा, लेकिन फिर भी हम थोड़ा क्या है कि तारीखों को लेके लोग कंफ्यूज ना हो, ठीक है, कब इसका, किस दिन इसकी शोभा यात्रा है और किस दिन ये विवाह का कार्यक्रम, एक बार आप उसके बारे में बता दें।
अट्ठारह जनवरी से लेकर के शोभा यात्रा, कलश यात्रा, कुछ लोग शोभा यात्रा कहते हैं, कलश यात्रा कहा जाता है। अट्ठारह से लेकर के कलश यात्रा चालू होगा, बारह बजे से से चालू होगा, शाम को सात बजे तक आठ बज जाता है कि दोनों गांव टहरौली बमनुआ बड़ा गांव है, दोनों गांव घुमाया जाता है। और उन्नीस तारीख को जो है अग्नि जो है प्रभावित होंगी, उसमें जो है यज्ञ, भागवत और रामलीला चालू होगा। चौबीस तक एक कार्यक्रम चलेगा। पच्चीस जनवरी को जो है सुबह नौ बजे से लेकर के रात एक बज जाए तो भी कार्यक्रम चलेगा। और सबके सहयोग से सभी जितने हैं यहाँ पर बच्चियों की शादी
अठारह से पच्चीस के बीच में भी तो कुछ कार्यक्रम होंगे,
हाँ कार्यक्रम है अठारह से पच्चीस, जैसे कथा है, भागवत है, यज्ञ है, रामलीला है, प्रवचन भी है इसमें।
क्या कथा है क्या? हाँ। जी
चौबीस तक चलेगा ये। अब पच्चीस को जो है अपना शादी चलेगी बच्चियों का। ये जो है टहरौली टहरौली नहीं रहती है, उस दिन जो है जनकपुरी और अवधपुरी का मिलाप होता है। इसके नाते जो है जैसे बाईस तारीख को आप लोग देख रहे हैं अयोध्या में कार्यक्रम कितना भव्य चल रहा है, तो हम लोग पूरा कोशिश कर रहे हैं कि यहाँ भी अयोध्या बाईस तारीख को अयोध्या और दीपक का उज्जवल होगा, घर घर दिवाली मनाई जाएगी और आश्रम पर दिवाली मनाई जाएगी।
जी।
और सबसे निवेदन करेंगे जो लोग अयोध्या न जा पाएँ, अपने आश्रम पर या अपने घर में या अपने मंदिर पर पांच पांच दीपक जरूर जलाएं।
जी। हम्म।
जय हनुमान जी, जय श्री राम, जय श्री राम।
बोल गुरुदेव भगवान की।
आपने जो ज़रूरत की जानकारी थी पूरी आपने सुन ली और तैयारियां किस तरीके से हो रही हैं वो भी आप हमारी हमारी बगल वाली स्क्रीन पर आप देख रहे होंगे। और।
फिलहाल इस चर्चा को मैं ही रोकते हैं। मेरा नाम है धर्मेंद्र, कैमरे के पीछे है गौरव। धन्यवाद।
The news तंत्र बुंदेलखंड का उभरता हुआ एक ऐसा चैनल है जो बेबाक और निष्पक्ष तरीके से जनता की समस्याओं को उठाता है। आप अपनी समस्याओं को दिए हुए व्हाट्सएप नंबर पर भेज सकते हैं। साथ ही आप अपने किसी स्टार्टअप या अपने बिजनेस का प्रमोशन हमारे चैनल के जरिए करा सकते हैं। खबरों को देखने के लिए फेसबुक या यूट्यूब पर द न्यूज तंत्र टाइप करके सर्च करें और खबरों से जुड़ जाएं। वीडियो पूरा देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद।